विदेश मंतरी सुष्मा स्वराज अपने कमिटमेंट के लिए जानी जाती हैं एक बार अगर वो कोई कमिटमेंट कर लेती हैं तो उसको जरूर पूरा करती हैं सुष्मा की इमेज एक ऐसे विदेश मंतरी के तौर पर बनी है जो किसी की भी मदद करने को हमेशा तयार रहती हैं फिर चाहे कोई टुटर के जरीये ही मदद क्यों ना मांग ले एक बार फिर सुश्मा स्वराज ने टुटर के जरीये अनुरोध मिलने पर एक भारतिय की मुश्किल वक्त में मदद की विदेश मंत्री ने एक महिला की रिक्वेस्ट पर तेजी से प्रतिकरिया देते हुए वाशिंग्टन में भारतिय दूतावास को एक भारतिय मूल के व्यक्ति को उसके पिता के अंतिम संस्कार में शामिल होने के लिए वीज़ा देने का निर्देश दिया जबकि दूतावास विज़ा दश्मी और मुहर्रम की वज़ा से दो दिन के लिए बंद है दरसल हर्याना के करनाल में रहने वाली सरीता टाकरू ने टूटर पर विदेश मंत्री से अमेरिका में रहने वाले अपने बेटे को वीज़ा देने की अपील की ताकि वो अपने पिता के अंतिम संसकार में शामिल हो सके जिसके बाद सुष्मा ने दूतावास को निर्देश दिये सुष्मा ने ट्वीट किया अमेरिका में हमारा दूतावास विजय तश्मी और महरम होने के कारण बंध है मैंने संदेश भेजा है हम दूतावास खोलेंगे और आपके बेटे को वीज़ा देंगे विदेश मंतरी के निर्देश के फोरण बाद भारते दूतावास ने सरीता से उनके बेटे के कॉंट्रेक्ट डिटेल्स साजा करने को कहा ताकि उन्हें तेजी से वीजा दिया जा सके सरीता ने कहा कि उनके पती की कल मौत हो गई थी और उन्हें ये जानकर बहुत हताशा हुई कि दूतावास आज और कल बंद रहेगा सरीता ने ट्वीट किया इस पर सुश्मा ने ट्वीट किया आपके पती के निदन के बारे में चानकर मुझे दुख हुआ जरा इंतसार कीजिए मैं आपकी मदद करूंगी आपको बताने की इस से पहले भी कई दफ़ा सुश्मा स्वराज ट्वीटर पर मिली शिकायतों और मदद की अपीलों पर एक्शन लेकर चर्चा में रही है